Hello friends, welcome back in our YouTube channel knowledge 247। Friends, आज जो हम बात करेंगे वो है हमारा आधुनिक भारत यानी कि मॉडर्न इंडिया। जो भारत में यूरोपियों का आगमन हुआ था, तो उस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं, जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं, वो सारे क्वेश्चन जो है आपको इस चैप्टर के कराए जाएंगे। तो जो भारत में यूरोपियों का आगमन हुआ था, तो सबसे पहले जो भारत में जो यूरोपीय आए थे, जो यूरोपीय व्यापारी थे, उनके आने का क्रम था। सबसे पहले आए थे पुर्तगाल, पुर्तगाली आए थे सबसे पहले, सबसे पहले आए थे पुर्तगाली, ठीक है। उसके बाद में आए थे डच, उसके बाद में आए थे डच, फिर उसके बाद आए थे अंग्रेज़, उसके बाद आए थे अंग्रेज़, ठीक है। फिर आए थे अंग्रेज़ के बाद में आए थे फ्रांसीसी, उसके बाद आए थे फ्रांसीसी। तो ये थे इनके आने का क्रम, सबसे पहले पुर्तगाली, फिर डच, फिर अंग्रेज़ और फिर फ्रांसीसी। इस तरीके से जो है ये आए थे क्रम वाइज। चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा जो थे वो पुर्तगाली थे, जो भारत के पश्चिमी तट पर स्थित जो बंदरगाह था कालीकट, वहाँ पर आए थे सबसे पहले। कौन आया था? वास्को डी गामा, जो चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आया था, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन की बात करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को मिलान करना है। सूची फर्स्ट में दे रखा है यूरोपीय व्यापारिक कंपनियां और सेकंड में दे रखा है उनकी स्थापना वर्ष। तो फर्स्ट है हमारा पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी, सेकंड है British East India Company, Dutch East India Company and French East India Company. अब ये किस तरीके से इनका स्थापना वर्ष हुआ था उससे हमें जो है मिलान करना है। तो जो पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो कब स्थापित हुई थी? यहाँ पे स्थापना वर्ष दे रखा है चौदह सौ अट्ठानवे, सोलह सौ, सोलह सौ दो और सोलह सौ चौंसठ। तो जो पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो चौदह सौ अट्ठानवे यानी कि पुर्तगाली सबसे पहले आए थे, तो चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में जो है उसका स्थापना वर्ष यानी कि फर्स्ट का हम ए से ही मिलाएंगे। सेकंड क्या है हमारा British East India Company, British East India Company यानी कि उसका हाँ सोलह सौ ईस्वी में, ठीक है। फिर है हमारा डच ईस्ट इंडिया कंपनी, तो सोलह सौ दो। लास्ट में हमारे फ्रेंच फ्रांसीसी आए थे, तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ चौंसठ, यानी कि ए का फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड एंड डी का फोर्थ। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो उसका करेक्ट आंसर है। इस तरीके से जो है ये व्यापारिक कंपनी आई थी और इनके स्थापना वर्ष हुए थे। तो ये जो है आप जो है लिख कर याद कर लेना कि पुर्तगाली ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी वो थी चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ स्थापना वर्ष था उसका। डच ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ दो, And French East India Company सोलह सौ चौंसठ, ठीक है? तो ये है सीक्वेंस में। अगला क्वेश्चन है हमारा, नीचे दिए गए इसमें भी हमें जो है मिलान करना है। सूची फ़र्स्ट में दे रखा है यूरोपीय व्यापारिक कंपनियाँ और इनका जो है मुख्यालय दे रखा है। फ़र्स्ट में हमारा स्थापना वर्ष था, यहाँ पर सेकंड में हमें मुख्यालय से जो है टिक करना है, मिलान करना है। तो पहला है पुर्तगाली East India Company, British East India Company, Dutch East India Company और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। अब यहाँ पर जो है इनके जो है मुख्यालय दे रखे हैं। तो जो पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी है उसका मुख्यालय कहाँ था? गोवा में, यानी ए का है आपका फर्स्ट। पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी का हम लगाएँगे गोवा से। बी बी है हमारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, तो वो है आपका, उसका मुख्यालय है आपका कलकत्ता, यानी बी का सेकंड, ए का फर्स्ट एंड बी का सेकंड। अब यहाँ पर सी यानी कि जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका मुख्यालय कहाँ था? तो उसका मुख्यालय था Nagapattinam. French East India Company का पांडिचेरी, यानी कि ए का फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड एंड डी का फोर्थ, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। ये सारे ही जो है सीक्वेंस वाइज जो है लगे हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों का मध्यकाल में भारत में आगमन हुआ था? ऑप्शन है यहाँ पर पुर्तगाली, British, Dutch, Danish, French, Flanders और स्वीडिश। तो किस किस का जो है, किन किन कंपनियों का जो है, यूरोपीय कंपनियों का भारत मध्यकाल में जो है भारत में आगमन हुआ था? तो जो सारे ही ऑप्शन नंबर जो सभी हैं, सभी का जो है मध्यकाल में भारत में आगमन हुआ था। ब्रिटिश भी, British, Portugal, Dutch, Danish, French, Flanders and Swedish, यानी कि ऑल ऑफ these जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार किया था? वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार किया था? ऑप्शन है यहाँ पर Francis de Almeida, Alfonso de Albuquerque, Vasco da Gama and Roberto de Nobili. कौन वह पुर्तगाली था जिसने गोवा पर अधिकार किया था? ये क्वेश्चन एसएससी 2002 में क्वेश्चन आ चुका है कि कौन से पुर्तगाली था जिसने जो है गोवा पर अधिकार किया था। तो जो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है Alfonso Albuquerque, Alfonso de Albuquerque जो है वो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर है। इन्होंने जो है गोवा पर अधिकार किया था, अल्फांसो डी अल्बुकर्क। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल जो है वो कौन बना था? ऑप्शन है Robert Clive, Sir John Shore, Warren Hastings, like Montagu मंकीज ऑफ हेस्टिंग्स, यानी कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल जो है वो कौन था भारत में? तो ये क्वेश्चन भी एसएससी 2001 में आ चुका है। वॉरेन हेस्टिंग्स जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। वॉरेन हेस्टिंग्स जो थे वो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के पहले गवर्नर जनरल थे। ये क्वेश्चन एसएससी 2001 में आ चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है क्या है? अगला है, निम्नलिखित में किस यूरोपीय ने भारत में सबसे पहले अपना व्यापार फैलाया और प्रभावित किया? ऑप्शन है ब्रिटिश, फ्रेंच, डच या पुर्तगाली। यानी कि किस किस यूरोपीय ने भारत में सबसे पहले जो है अपना व्यापार फैलाया था? तो ऑप्शन नंबर जो डी है पुर्तगाली। सबसे पहले आने का क्रम भी सबसे पहले पुर्तगाली ही जो है आए थे, तो पुर्तगाली जो है इसका करेक्ट आंसर है। उन्होंने सबसे पहले भारत में अपने व्यापार जो है वो फैलाया था। एसएससी 2000 में क्वेश्चन आ चुका है ये और जेपीएससी में भी आया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत में कहाँ उतरा था? गोवा, कालीकट, मंगलौर या फिर कोचीन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। एमपीपीएससी हो या फिर यूपीपीसीएस 2016 में भी आ चुका है ये क्वेश्चन, एसएससी में भी आ चुका है कि चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत में कहाँ पर उतरा था, तो वो कालीकट उतरा था। ये भी पूछ सकते हैं कि वास्को डी गामा जो है कालीकट कब पहुंचा था, तो हमें सन याद रखनी है चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। यहाँ से दो टाइप के क्वेश्चन जो है वो बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? ऑप्शन है यहाँ पुर्तगाल, हॉलैंड, अमेरिका या फिर फ्रांस। तो जो वास्को डी गामा था वो पुर्तगाल का रहने वाला था, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। आरआरबी 2003 में क्वेश्चन आ चुका है ये। अगला क्वेश्चन है हमारा, वह अंग्रेज जिसने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट किया था। ऑप्शन है सर टॉमस रो, राल्टाबिता, सर जॉन या फिर सर जॉन शोर। यानी कि वह अंग्रेज जिसने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर जो है भेंट किया था वह कौन था? तो वह थे, ये भी फेमस क्वेश्चन है, sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe जो थे वो जहांगीर के दरबार में आए थे। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है सर टॉमस रो, ये इसका जो है करेक्ट आंसर है। सर टॉमस रो जो है 1615 ईस्वी में सम्राट जेम्स प्रथम ने सर टॉमस रो को अपना राजदूत बनाकर जो है मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में भेजा था। ठीक है, तो ये जो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है हमारा, गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण मूलतः किया गया था। ऑप्शन है यहाँ डचों द्वारा, अंग्रेजों द्वारा, फ्रांसीसियों द्वारा या फिर पुर्तगालियों द्वारा। किसके द्वारा जो है गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण मूलतः जो है वो किया गया था? तो ऑप्शन नंबर जो डी है, पुर्तगालियों द्वारा जो है गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण किया गया था।
Option number D correct answer है इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, अल्बुकर्क ने गोवा को 1510 ईस्वी में किससे छीना था? ऑप्शन है यहाँ पर राजा जमोरिन से, बीजापुर के सुल्तान से, फ्रांस से या फिर इंग्लैंड से। आरआरबी असम में क्वेश्चन आ चुका है 2005 में कि अल्बुकर्क ने गोवा को 1510 ईस्वी में किससे छीना था? तो बीजापुर के सुल्तान से जो है वो छीना था। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत तक समुद्री मार्ग की खोज जो है वह की गई थी डचों द्वारा, अंग्रेजों द्वारा, पुर्तगालियों द्वारा या फिर फ्रांसीसियों द्वारा। किसके द्वारा भारत में समुद्री मार्ग की खोज की गई थी? तो जो पुर्तगाली थे, जो चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा सबसे पहले समुद्री यात्रा करके जो भारत आया था, तो भारत तक समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? पुर्तगालियों द्वारा की गई थी। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ब्रिटिशों ने भारत में सूरत में पहली फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति निम्नलिखित में से किससे प्राप्त की थी? ऑप्शन है अकबर से, जहांगीर से, शाहजहां से या फिर औरंगजेब से। तो किससे जो है वो प्राप्त की थी? तो वो प्राप्त की थी जहांगीर से। ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? Columbus, Magellan, Vasco da Gama या सर थॉमस रो? तो अभी भी हमने इससे पहले क्वेश्चन पढ़ा था चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डिगामा जो सबसे पहले भारत आए थे, तो समुद्री मार्ग की खोज भी किसने की थी? Vasco da Gama. Option number C जो है इसका करेक्ट आंसर है। सारा ही क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हमारा लास्ट क्वेश्चन, तृतीय कर्नाटक युद्ध एंग्लो फ्रेंच संघर्ष की समाप्ति किस संधि से हुई? पेरिस की संधि, वैसिन की संधि, एला शापेल की संधि या सूरत की संधि? किस संधि से हुई थी तृतीय कर्नाटक युद्ध की समाप्ति? तो वो पेरिस की संधि से हुई थी। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। ये भी आरआरबी 2003 में क्वेश्चन आ चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके क्वेश्चन है। और फ्रेंड ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.